Hello friends, welcome to wifistudy live. मैं संजीव राठौर आपके लिए लेकर हाजिर हूं वोकैब का एक स्पेशल सेशन। ये क्लास रोज सुबह सात पैंतालीस पर होती है और आप इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, नोट्स बना सकते हो, रिवीजन कर सकते हो, ताकि आप अपनी वोकैब की स्किल्स को अच्छा कर सकें। वोकैब की क्लासेस के साथ साथ आपके लिए है सुल्तान बैच। ये बैच आपको मिलता है अनअकैडमी लर्नर ऐप पर, जो कि एक सीजीएल टीयर वन के लिए कंप्लीट बैच है। पाँच सौ पचास रुपए में वन ईयर की वैलिडिटी के साथ आपको मिलता है latest exam pattern, live doubt support, complete syllabus, PDF notes और दो सौ पचास से ज्यादा घंटे की लाइव क्लासेस। और ये सब आपको मिलेगा अनअकैडमी लर्नर ऐप पर। कहाँ मिलेगा? ये मिलेगा आपको अनअकैडमी लर्नर ऐप पर। W S live coupon code जब आप यूज करेंगे तो आपको इसमें डिस्काउंट भी मिलेगा और तब ये बैच आपको मिल जाएगा पाँच सौ तेईस रुपए में। चलिए तो पेश करते हैं आज के वोकैब के कुछ क्वेश्चन जो रिवीजन बेस्ड होंगे। ये आप पहले भी कर चुके होंगे, हो सकता है आपको एक बार और देखने को मिल जाए, तो इनको पढ़िए, समझिए और आगे बढ़िए। इनसाइट, इनसाइट का आपको बताना है, sorry question number twenty one, taste good food और drink and enjoy it to the fullest. अच्छा खाना खाओ, अच्छा पानी पियो, अच्छी ड्रिंक लो और फुल एंजॉय करो इसका। इसे क्या कहेंगे? एरिड, सेवरिंग, एसर्व या कॉस्टिक? कौन से वर्ड से यूज करेंगे इसको? इसे कहते हैं सेवरिंग। कौन सा वर्ड यूज करेंगे? सेवरिंग। एरिड का मतलब होता है ड्राई, एसर्व का मतलब होता है जो चीज आपके पास खट्टी हो, और कॉस्टिक का मतलब होता है शानदार किसी काम को करना। Next, characterized by severe self-discipline and abstention from all forms of indulgence, typically for religious reasons. एक इंसान जो सन्यासी बन जाए, एक इंसान जो सारी चीजों को त्याग दे, एक इंसान जो हर चीज को त्याग कर सन्यासी जीवन जीने लगे, उसे कहते हैं एसेटिक। हेडोनिस्ट की बात करें तो हेडोनिस्ट का मतलब होता है जो इंसान एक ऐसा बन जाए जो विरोध करने लग जाए, धार्मिक रीत रिवाजों का, क्या करने लग जाए, धार्मिक रीत रिवाजें हों, या फिर हम ऐसी सिचुएशन की बात करें जो दूसरों के लिए तो अच्छी हो, लेकिन वो क्या करने लग जाए, वो उन चीजों में कमियां निकालने लग जाए, या फिर दूसरों को छोड़ के अपनी जिंदगी में केवल ये सोचे कि भैया हमारा सुख दुनिया की सबसे मजबूत चीज है, दूसरों की कमियां, दूसरों की परेशानियों से इसे कुछ मतलब ही ना हो, जो सुख का भोग करना सीख जाए।
डिसेंडेंट जो गिरावट आए जिसकी जिंदगी में, एफीट जो किसी दूसरे से आगे निकलने के लिए प्रभावी तरीके से काम करे। Our new mayor plans to eliminate superfluous programs. Superfluous का सेम वर्ड बताना है, इसेंशियल, एक्सपेंसिव, नीडलेस और सुपीरियर। सुपरफ्लुअस का सेम वर्ड, और अगर हम सुपरफ्लुअस की बात करें तो इसका मतलब होता है एक्स्ट्रा, अतिरिक्त, जिसकी अब हमें जरूरत नहीं है। इसेंशियल आवश्यक या जरूरी, एक्सपेंसिव महँगा और सुपीरियर सर्वोच्च। नेक्स्ट है, I first knew him as an impecunious student living in a tiny apartment. आपको इम्प्यूनिकस इसका भी सेम वर्ड बताना है। ऑप्शन है इनोसेंट, पेनीलेस, इग्नोरेंट और फॉल्टलेस। जो इंसान गरीब हो, जिसके पास पैसा ना बचा हो, जो पेनीलेस हो गया हो, इनोसेंट मासूम निर्दोष, इग्नोरेंट जो नकारा टाइप का हो, और फॉल्टलेस जिसने गलती ना की हो। शेरी कल्चर का आपको बताना है, सॉरी कैरी कल्चर है, कैरी कैटर है, कैरी कैटर का आपको बताना है कि इसका सही स्पेलिंग कौन सी है। C A R I C A T U R E. Next, liaison की सही स्पेलिंग कौन सी है? Correct spelling of liaison, L I A, हाँ, I S O N. Next, which of the following is incorrectly spelled? इसमें गलत स्पेलिंग कौन सी है? अबेंडन, डिमिनिश, इलिटरेट या टफ। अबेंडन त्याग करना सही है, इलिटरेट अशिक्षित सही है, टफ भी सही है। Diminish, D I M I N I S H, M के बाद भी आई होता है। कीपिंग अप अपीयरेंसेस, ये मैंने पहले भी आपको कराया हुआ है और संडे है तो ये रिवीजन क्लास है, आपने इन वर्ड्स को पहले भी किया है। अरे नहीं, वीकेंड, कीपिंग अप अपीयरेंसेस, इसका सीधा सा मतलब है keeping up on an outward show of prosperity, तरक्की में आगे बढ़ते रहो, दिन दूनी रात चौगनी तरक्की करना, आगे बढ़ना, बहुत ज्यादा तरक्की करना। After a fashion, after a fashion, किसी काम को तो आप करें लेकिन उस काम को तब करें जब वो आपको सेटिस्फेक्शन ना दे, आपका सेटिस्फेक्शन लेवल डाउन हो जाए, तो क्या कहेंगे? To a certain degree but not satisfactory. Burn the candle at both the ends, burn the candle at both the ends. जो भी आपके पास है उस एनर्जी का आप गलत तरीके से प्रयोग करें, जो आपके पास है उस चीज का आप गलत तरीके से प्रयोग करें। मीन बिजनेस, गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश करना, डिसऑनेस्ट वाला रास्ता अपनाना। Which of the following is incorrectly spelled? Interrogation, illusion. Find the incorrectly spelled word. Interrogation सही है, इल्यूजन सही है, इलिसिट भी सही है। Immigration, I double M I G R A T I O N. Direction पढ़ो और जवाब दो। इसमें आपको बतानी है कि सही स्पेलिंग कौन सी है। प्रोबिटी की सही स्पेलिंग आई थिंक प्रोबिटी, सत्यता, ट्रुथ या सवाल जवाब करना, सत्य की जांच करना, सत्य के लिए पूछताछ करना। एंग्री और bitter disagreement over fundamental issues, छोटी छोटी चीजों में बहुत ज्यादा इश्यूज बना लेना, डिसएग्रीमेंट कर लेना, इसे कहते हैं स्ट्राइफ, कष्ट, मुसीबत। एमिटी और एफिनिटी के दोनों के सेम मीनिंग होते हैं। Have saliva dripping, dripping copiously from the mouth, लार टपक जाए किसी की पिज्जा देख के, इसे कहते हैं स्लोवर। कैस्केड, किसी चीज को सजा के रखना। इनंडेट, किसी चीज की बहुत ज्यादा अधिकता हो। स्लोस, कोई चीज बहुत जूसी हो। Reduce something in size, amount और extend by a gradual series of steps, किसी चीज में कमी लाना, गिरावट लाना, उसके साइज में, उसके अमाउंट में, उसके एक्सटेंट में धीरे धीरे करके कमी लाना, इसे कहते हैं विटल। कॉन्कॉक्ट, एक जगह पर रखना। बिगेट, मजबूत। एग्जिसेंट, एग्जिजेंसी, एग्जिजेंसी, किसी चीज को और बढ़ाने की कोशिश करना। I am not dissatisfied with the performance of the German team, but the coach was. Dissatisfied का अपोजिट क्या होगा? डिससेटिस्फाइड के अपोजिट की बात करें तो कॉम्प्लासेंट, हैप्पी मोड में जाना। डाइवर्जेंस, भटक जाना, भड़क जाना। इग्नोरेंट, नकार देना। डिलिजेंट, मेहनती। People complain about the TV and the press because they want clean programs. Clean का आपको बताना है कि यहाँ पर अपोजिट क्या होगा और वही फिल हो जाएगा।
क्लीन का अपोजिट बताना है और वही वहां पर फिल हो जाएगा। क्लीन का मतलब होता है साफ, स्वच्छ, और फिल्थ का मतलब होता है गंदगी, और यही इसका जवाब है। स्टर्लिंग शानदार, बेचैन करने वाला, स्पॉटलेस बेदाग, और ग्रोस्टेक अजीब, स्ट्रेंज। इसमें सिनोनिम फिल करना है। The weather outside the restaurant is so I ordered a frigid dessert which will complement the hot weather. अब हॉट का आपको बताना है कि इसका सेम वर्ड क्या होगा, वही फिल कर लीजिए। वामी या वार्म, वार्म होना चाहिए। Next, despite the division they face the team remained and work together to achieve their goals. यहां आपको डिवीजन का अपोजिट बताना है और वही आपका आंसर हो जाएगा। डिवीजन मतलब बांट देना, यूनिफाइड एक करना, रिडक्शन कमी लाना, सेगमेंटेशन हटाना, और सेवरेंस का मतलब होता है किसी चीज का हर्जाना देना। तो ये थे वोकैब के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और वोकैब का रिवीजन बहुत जरूरी है। अगर आप वोकैबुलरी का रिवीजन करते हो तो आप एग्जाम में तो अच्छा स्कोर कर ही सकते हो, कॉन्फिडेंस भी मिलता है। वोकैब एकमात्र ऐसा टॉपिक है जो आपको कॉन्फिडेंस देता है। तो रेगुलर क्लास को देखो, वोकैब की क्लास रोज सुबह आपकी सात पैंतालीस पर होती है। रेगुलर क्लास को देखो, सैटरडे हो, संडे हो, मंडे हो, ट्यूसडे हो, कोई भी दिन हो, रेगुलर देखो, रेगुलर पढ़ो, मेहनत करो और अपने सपने पूरे करो।